हेलो दोस्तों, मैं हूं अर्घ और आप देख रहे हो job 24 यूट्यूब चैनल। तो इंडियन गवर्नमेंट की दौरान Indian agriculture research institute ICAR की एक न्यू वैकेंसीज आई है। उस वैकेंसीज की मैं बात करूंगा कि कैसे इसको फॉर्म को फिलअप करना है और इसकी हर जानकारी आपको मैं डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे दिया हूँ, उस पर जाकर आप इसकी ऑफिशियल लिंक की थ्रू आप देख सकती हो क्या क्या क्राइटेरिया है। और यहाँ पर ICAR Technician की न्यू वैकेंसीज आई है और टेंथ पास जो भी है वो उस अप्लाई कर सकती हो और 641 Post है और ये ऑल इंडिया की जॉब है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हर तरह की जॉब की नोटिफिकेशन जब भी आएगी आपके पास तुरंत चल जाए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखो ICAR IARI recruitment 2021 technician post की तरफ से एक न्यू वैकेंसीज आई है, उसकी नोटिफिकेशन मैं डिस्क्रिप्शन पर दे दिया हूँ, उस पर जाकर आप देख सकती हो क्या क्या क्राइटेरिया है। ठीक है, यहाँ पर लास्ट डेट है एप्लीकेशन की टेंथ जनवरी 2022। ठीक है, और यहाँ पर 641 वैकेंसीज है और यहाँ पर कुछ क्राइटेरिया है, एज लिमिट है, यहाँ पर कितने मार्क्स की एग्ज़ाम होगा वहाँ इस है, सिलेबस है। मैं आप मैं जाता हूँ कि कैसे आप इसकी फॉर्म फिलअप कर सकते हो सिर्फ फ़ोन की साथ। तो देखो यहाँ पर मैं आ गया हूँ ICAR की ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर और कुछ स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पर करना होगा I agree. करने के बाद फर्स्ट में रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर वेट करने के बाद यहाँ पर आपको Technician करना होगा और यहाँ पर आपको आपकी नेम लिखना पड़ेगा। नेम लिखने के बाद यहाँ पर आपकी मोबाइल नंबर, यहाँ पर दूसरे बार यहाँ पर मोबाइल नंबर लिखना पड़ेगा। फिर यहाँ पर ईमेल आईडी और यहाँ पर दूसरी email ID, same email ID लिखना पड़ेगा। देन आपको यहाँ पर कैप्चा कोड की लिखने के बाद आपका सबमिट कर देना होगा। तो देखो, रजिस्टर करने के बाद आपकी ईमेल पर एक इस तरह की मेल आएगा, ठीक है। और इस यूज़र आईडी और पासवर्ड की थ्रू आप नेक्स्ट अपडेट कर सकती हो। तो इस यूज़र आईडी और पासवर्ड आपको लगेगा, ठीक है। तो सॉरी दोस्तों, मैं एक इंफॉर्मेशन देने भूल गया हूँ कि इस फॉर्म फिलअप आप फ़ोन से करिए तो आपकी first desktop site mode on करना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। तो तो डेस्कटॉप साइट ऑन करने के बाद आप यहाँ पर एग्री करिए। एग्री करने के बाद लॉगिन करिए। लॉगिन पर आप आईडी देना होगा। आईडी के बाद पासवर्ड, पासवर्ड भी यहाँ पर कॉपी करें, यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। यहाँ पर कैप्चा, कैप्चा कैप्चा देने के बाद लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन करने के बाद click here to fill application form यहाँ पर क्लिक करना होगा। कुछ देर वेट करने के बाद क्लोज कर दिए। क्लोज करने के बाद आप यहाँ पर जेंडर सिलेक्ट करना पड़ेगा।
ठीक है, जेंडर सेलेक्ट करने के बाद एखान पर यहाँ पर select S C S T O B C कुछ भी कोई भी सिलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पर नेशनलिटी इंडिया सिलेक्ट करना पड़ेगा। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपकी एग्ज़ाम सिटी फर्स्ट चॉइस, जो एग्ज़ाम सिटी की फर्स्ट चॉइस है आपकी उस देना पड़ेगा। आपका सेकंड चॉइस यहाँ पर देना पड़ेगा। सेकंड चॉइस देने के बाद थर्ड चॉइस देना पड़ेगा और यहाँ पर फोर्थ चॉइस देना पड़ेगा। अब देखो जिसकी माथे पर स्टार है उस मैंडेटरी है, उसको फिलअप करना मैंडेटरी है। ठीक है, तो यहाँ पर एग्ज़ाम सिटी चॉइस फाइव यहाँ पर देना पड़ेगा और यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आपकी देना पड़ेगा, होना पड़ेगा। डेट ऑफ बर्थ देने के बाद आप यहाँ पर आ जाइए। यहाँ पर आने के बाद आप पीडब्ल्यूडी की कैंडिडेट है तो येस कीजिए, नहीं तो नो कीजिए। तो आप यहाँ पर एक सर्विस मैन है तो येस कीजिए, नहीं तो नो कीजिए। आप यहाँ पर एम्प्लॉयर है ICAR की तो येस कीजिए, नहीं तो नो कीजिए। ठीक है, नो करने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे जाना होगा। ठीक है, सेव सेव एंड नेक्स्ट के जाने के बाद आपको यहाँ पर फादर नेम लिखना पड़ेगा, यहाँ पर मदर नेम लिखना पड़ेगा। मदर नेम लिखने के बाद आपको यहाँ पर एड्रेस लिखना पड़ेगा जो आपका मेन एड्रेस है।
और यहाँ पर आपकी कंट्री इंडिया देना पड़ेगा। कंट्री इंडिया देने के बाद आपके स्टेट यहाँ पर देना पड़ेगा। स्टेट देने के बाद आप यहाँ पर सिटी सिटी देना पड़ेगा। सिटी देने के बाद पिन, आपका पिन देना पड़ेगा। ठीक है, पिन देने के बाद आपकी परमानेंट एड्रेस और आप इस वक्त आप जहाँ पर स्थायी रह रही हो वहाँ पर एड्रेस सेम हो तो येस कीजिए, नहीं तो नो कीजिए। फिर यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट कीजिए। और यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद मैट्रिकुलेशन टेंथ पास की डिटेल्स आपको देना पड़ेगा। यहाँ पर आपकी बोर्ड की नेम देना पड़ेगा। बोर्ड की नाम देने के बाद यहाँ पर इंस्टीट्यूट की नाम देने पड़ेगा। इंस्टीट्यूट की नाम देने के बाद यहाँ पर पासिंग ईयर आपको देना पड़ेगा। उस पासिंग ईयर आपको देने के बाद यहाँ पर पार मार्क परसेंटेज टेंथ की आपको देना पड़ेगा। ठीक है, परसेंटेज देना, देने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट के क्लिक करना पड़ेगा। और यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद आपकी सामने इस तरह एक इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आपकी फ़ोटो अपलोड करना होगा। तीन वीक के अंदर एक फ़ोटो अपलोड करना पड़ेगा। ठीक है, और यहाँ पर आपकी सिग्नेचर देना पड़ेगा और यहाँ पर आपकी मैट्रिकुलेशन की सर्टिफिकेट देना पड़ेगा और यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना पड़ेगा। अपलोड करने के बाद यहाँ पर कैप्चर भर देना होगा।
कैप्चा भरने के बाद आपको यहाँ पर I agree के करने के बाद आप सबमिट कर देना होगा। तो सबमिट करने के बाद आपको पेमेंट कर देना होगा और पेमेंट करने के बाद आप आईडी और यूज़र आईडी और पासवर्ड के थ्रू आप फाइनल प्रिंट आउट कर सकती हो। तो दोस्तों, इस वीडियो को आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि हर तरह की जॉब की नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत चल जाए। तो फिर मिलेंगे एक नई जॉब नोटिफिकेशन के दौरान साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।